आज इस वीडियो में हम छोटे क्रिएटरों के मतलब जो छोटे यूट्यूबर हैं जिन लोग को ये ये नहीं मालूम होता कि एक दूसरे से एक दूसरे को अगर उल्टा सीधा हम बोल रहे हैं तो उनसे क्या क्या दिक्कतें उनके चैनल पे आती हैं। आज मैंने एक वीडियो देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने आज उनके वीडियो पे कमेंट भी किया है। और वाकई में ही आप लोग से वीडियो लास्ट तक देखिए तब बताऊंगी, शुरू में ही क्या। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। और देखिए आज मौसम बहुत ख़राब है और हम मुंह धो लिए हैं। ये मत सोचिएगा लाइनर नहीं छूटा है तो मुंह नहीं धोए हैं, मतलब मुँह बुरुस उरुस कर लिए हैं, चाय वाय भी पी लिए हैं। और आज का मौसम बहुत ख़राब है, देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब है। और यहाँ पे दिखा रहे हैं निशा पकवान बना रही हैं। क्या बनाती हो?
आज बना रहे हैं दोस्तों, ठंडी का मौसम था इसीलिए गरम गरम बना रहे हैं। गरम गरम दिन भर आज हम लोग बनाएंगे, दिन भर खाएंगे।
<laughs> और उसमें खीर बन रहा है। तो सोचने वाले ये मत सोचे कि हम लोग का भगवान से दिन भर इधर उधर घूमता फिरे। क्या कहो दीदी?
नहीं नहीं,
भगवान हमारे भी हैं, सही है ना?
हाँ, भगवान सबके हैं अभी, ये नहीं है कि आप ही का है।
तो कहीं ना कहीं से भगवान हम लोग का हर एक सारी बातें हैं। और मैं आज आप लोगों से ना एक बात करने वाली हूँ। हमारे हस्बैंड नहीं, अगर वो होते ना तो बात करने नहीं देते, तो इसलिए वो नहीं है तब मैं बात कर रही हूँ दोस्तों। क्योंकि वो बोलते हैं ना कि मत बोला करो किसी को, अगर किसी को बुरा लग जाएगा तो आपको क्या करना है ये वो। और देखिए कोई क्रिएटरों का अपने चैनल में नाम नहीं लेता है, लेकिन मैं लूँगी क्योंकि मैं बहुत दिन से देखती हूँ, मैं मिली जुली तो नहीं हूँ और एक से मिली हूँ एक से नहीं मिली थी तो मैं बताऊंगी। क्योंकि देखिए हमारे हस्बैंड नहीं है तभी हम नाम ले रहे हैं, अगर वो होते तो मुझको डांटते कि नाम मत लो। आप लोग देखते ही हैं वीडियो में डांटते भी हैं, लेकिन मैं सोचती हूँ ना कि यार किसी को बुरा ना लगे। और आज मैंने एक वीडियो देखा सुबह सुबह, बहुत अच्छा लगा मुझे, जो कि अभी एक मिनट नाम <laughs> पहले देख लूँ, भूल जाती हूँ, पूरा नाम नहीं याद है, वैसे तो नाम याद है, अंजलि पीयूष ऐसे करके कुछ नाम है, एक बार देख लेती हूँ। एपी अंजलि पीयूष, और जो कि निशा गोरखपुरिया के चैनल पे स्ट्राइक दिए थे। तो हम भी वीडियो देख रहे थे, वीडियो देख रहे थे मतलब सबसे फ़ोन कर करके बोल रही थी कि ये हटवा दो वो हटवा दो। तो देखो आपने किसी से बोला, किसी ने तो नहीं हटवाया ना, लेकिन जिन्होंने ऐसा किया था, जैसा कि अंजलि और पीयूष जो भी हैं, हस्बैंड वाइफ का ही नाम है शायद, मुझे तो कंफर्म याद भी नहीं क्योंकि मैंने बात नहीं किया है। और दोस्तों मैं आप लोग से बता दूं, उन लोग का नंबर मेरे पास भी है, चाहती तो मैं भी कॉल करके उनको बोल सकती थी, लेकिन नहीं, मैंने इसलिए नहीं बोला क्योंकि जब तक जो गलती करता है उसको उस गलती का एहसास ना होना, तब तक किसी को ये नहीं पता चलेगा कि हाँ मैंने गलती करी है। तो अगर मेरी वीडियो ये दोनों लोग देख रहे हैं, निशा और अंजलि जो भी हैं, अगर देख रहे हैं तो प्लीज़, और निशा तुम आज के बाद किसी को भी उल्टा मत बोलना। अरे तो क्या निशा ना है दूसरे की, दूसरे कहा था ही तो दोस्तों निशा दीदी सोच रहे हैं कि हमके कहा थी। तो आप लोग से मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, आप लोग से नहीं बस निशा से कहना चाहूँगी, निशा आज के बाद अपने चैनल पे ध्यान देना, किसी को उल्टा सीधा मत बोलो। हाँ तुम्हें अपनी लाइफ दिखानी है वो दिखाइए, अगर किसी को समझाना है तो समझाने के तरीके से समझाइए, ना कि इतना उल्टा सीधा बोलिए। मैं तुम्हारी वीडियो बहुत पहले से देखती हूँ, तुम बहुत पहले से ही सबको उल्टा सीधा बोलती हो, मुझे नहीं बोली हो हालांकि, लेकिन फिर भी मैं बस एक छोटी बहन आप समझ लीजिए, चाहे बड़ी बहन, जो भी मुझे समझ लीजिए, वही समझ के आज मैं आपको समझा रही हूँ कि ऐसी गलती दोबारा मत करिएगा आप। और हाँ अंजलि पीयूष, आप आपके दिल में कितनी इंसानियत है, देख के बहुत अच्छा लगा। हालांकि आप लोग भी बहुत दूसरों को उल्टा सीधा बोल के मनाते हैं, तो कोई बात नहीं। ये देखिए, ये आपकी सोच है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। तो आप बस इतना ही कहना चाहूँगी, आप लोग भी किसी को कुछ मत बोलिए, आप लोग अपने लाइफ का वीडियो डालिए, मैं देखती हूँ। आप ये मत सोचिएगा कि आपकी वीडियो कोई नहीं देखता, आपकी वीडियो को बहुत लोग देखते हैं, मैं खुद देखती हूँ। आप अपने घर की वीडियो डालते हैं, अपने हस्बैंड के साथ डालते हैं, अपने भाई के साथ डालते हैं, अपने बच्चों के साथ डालती हैं अंजलि पीयूष, तो मैं वीडियो देखती हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं देखती हूँ। देखिए मैं आप लोग की वीडियो बहुत देखती हूँ और शुरू से मैं देखती थी, जब आप लोग गोरखपुरिया भौजी को भी उल्टा सीधा बोलते हैं तो वो सारी वीडियो में हम देखते हैं। मेरे को इस देखिए, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप किसी को उल्टा सीधा मत बोलिए चाहे कुछ भी, लेकिन मैं ये भी नहीं बोलूँगी कि आप किसी को बोलिए, बस ये बोलूँगी आपका जो दिल कहे वो आप करिए। बस मुझे आपकी ये इंसानियत बहुत अच्छी लगी कि आपने जो स्ट्राइक दिया था उसको हटा लिया। निशा की तरफ से मैं आपको दिल से धन्यवाद कह रही हूँ और आपका वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मेरे हस्बैंड होते तो नाम नहीं लेने देते, मैं पहले बता दे रही हूँ। वो दोस्तों इसलिए नहीं लेने देते हैं कि प्रमोशन होगा, वो इसलिए नहीं लेने देते हैं कि कल को कोई फिर हमको उल्टा सीधा ना बोलने लगे कि तुम हमारा नाम कैसे ली, ये वो फलाना ढिमकाना, इस डर की वजह से वो नाम नहीं लेने देते हैं। और आप लोग समझ सकते हैं कि हम यहाँ तक आए हैं तो हम आप, आप लोगों से अच्छे तरीके से कोई नहीं जानता है कि हम यहाँ तक आए हैं किस मुसीबत और किस मजबूरी से आए हैं। तो बस इतना ही कहना चाहेंगे कि आप लोग अपने काम पे ध्यान दीजिए, दूसरे को उल्टा सीधा मत बोलिए। देखिए आपकी एक गलती और चंद व्यूज चंद लाइक के लिए और आप लोग के चैनल पे इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं हो सकती हैं, इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिए, उसके बाद ही किसी को आप लोग उल्टा सीधा बोलिए। ये मायने नहीं रखता कि आप कितने पैसे कमा रही हैं, ये मायने रखता है कि आप कितना व्यवहार बना रही हैं। मैं आप लोग से मिली नहीं हूँ, अंजलि पीयूष हो गई और निशा हो गई। निशा से मिली थी, मालती के वहाँ पे मिली थी, लेकिन ज़्यादा बात व्यवहार कुछ नहीं, बस ऐसे ही मिली थोड़ा सा, मैंने उनके चैनल में बोला और मतलब यही, और कुछ नहीं। मैं उनको जानती हूँ ना, मेरे पास निशा का नंबर है। हाँ अनुज पी, अरे क्या नाम है, अंजलि पीयूष का नंबर है, लेकिन मैंने उनको कॉल नहीं किया। मेरे पास नंबर है और जब ऐसी काम आएगा तो कॉल करेंगे, अभी तो नहीं किया। और पता नहीं वो नंबर भी सही है कि नहीं, मुझे ये भी नहीं पता, क्योंकि मैंने अभी तक कॉल ही नहीं किया उन लोगों के पास। तो बस इतना ही कहना चाहेंगे कि दूसरे की गलती, दूसरे का ड्रामा अपने सर पे ना लेके अपने चैनल पे आप लोग, क्योंकि देखिए यहाँ तक अगर आप लोग आए हैं तो आप, आप ही लोग को पता है कि आप लोगों ने कितना मेहनत किया है यहाँ तक आने के लिए। दिन रात एक करना, सबसे मिलना जुलना, किराया भाड़ा खर्च करके जाना, अपनी एक अलग पहचान बनाना। देखिए अगर आप गाली देंगे ना तो आपको सब जान जाएगा कि अरे यार ये तो वही औरत है जो हमेशा गाली दे के वीडियो बनाती है, सबको नीचे दिखाती है। और आ, आप अगर एक इंसानियत की तरह से अपना व्यवहार बनाएंगे ना तो आपको कोई कहीं पे भी देखे ना तो यही बोले अरे यार ये तो वही औरत है जो वीडियो बनाती है, हमेशा सबकी तारीफ़ करती है, अपना काम करती है और सबकी तारीफ़ करके वीडियो बनाती है। तो प्लीज़ इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिए। बाकी का इस ये वीडियो मैंने अंजलि पीयूष और निशा गोरखपुरिया के लिए बनाया था। मेरा किसी को कुछ समझाने का कोई मकसद नहीं है, लेकिन बस एक यूट्यूब पे हूँ तो कहीं ना कहीं ये लोग हमारी यूट्यूब फैमिली हैं, तो इन लोगों ने जो काम किया वो मुझे बताना बहुत ज़रूरी था। बहुत अच्छा लगा क्योंकि मैं बहुत दिन से वीडियो देख रही थी, बहुत लोग रो रहे हैं स्ट्राइक को लेके, और शायद अंजलि पीयूष के चैनल पे भी स्ट्राइक है, फिर भी देखिए वो लोग इतने हिम्मत नहीं हार रहे हैं, कितना भी है तो वो लोग कहीं ना कहीं से अपना कोशिश कर रहे हैं। तो बस इतना ही कहना चाहेंगे कि जो भी स्ट्राइक दे रहे हैं वो लोग हटा लीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत से यहाँ तक कोई भी आता है, हम ही नहीं, चाहे छोटे क्रिएटर हो, चाहे किसी के पास दस हज़ार सब्सक्राइबर हो, चाहे एक हज़ार हो, बहुत मेहनत से यहाँ तक आते हैं और एक एक सब्सक्राइबर को इकट्ठा करने के लिए बहुत पापड़ बेलना पड़ता है दोस्तों। बस मैं यही कहना चाहूँगी कि आज के बाद कभी भी किसी को आप लोग उल्टा सीधा मत बोलिए, अपने काम पे ध्यान दीजिए। जहाँ तक हो के ना, जहाँ तक हो सके वहाँ तक अपना व्यवहार और अपनी पहचान और अपनी इंसानियत दिखाइए आप लोग, ना कि किसी को उल्टा सीधा बोल के किसी के आत्मा को ठेस पहुँचाए, किसी के घर में दिक्कत आए, किसी के फैमिली में लड़ाई। आप आप लोग की एक गाली की वजह से पता है पूरे घर वाले परेशान हो जाते हैं। और अभी जो मेरे ऊपर चल रहा है ना, वो उससे मेरे घर वाले कितने परेशान हैं मुझे बहुत अच्छे से पता है। मेरे पापा दिल्ली में हैं, वो भी एकदम टूट चुके हैं, भैया भाभी भी हैं, वो लोग भी एकदम बोल रहे हैं कब तक क्या होगा क्या नहीं होगा। मुझे खुद नहीं पता कि आगे मेरे साथ क्या होगा, लेकिन बस मैं इतना जानती हूँ कि हाँ, जो अच्छा कर रहा है उसके साथ कभी भी भगवान बुरा और ख़राब नहीं करेंगे, बस मुझे इतना पता है। बाकी का आप लोग अपने अपना कमेंट राय में ज़रूर, अपनी राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। मैं बोलने में भी कंफ्यूज हो जा रही हूँ क्योंकि मुझे जब अपने ऊपर बोलना पड़ता है ना तो मुझे खुद नहीं कुछ समझ में आता है। तो बस यही बोलूँगी कि आप लोग अपनी राय कमेंट में दीजिएगा, बाकी का बताइएगा मैं सही बोल रही हूँ कि गलत बोल रही हूँ। और आप लोग प्यारा सा कमेंट करके थोड़ा सा मुझे हिम्मत दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे भी बहुत बुरा लगता है कि मैं सच्चाई के लिए खड़ी हुई। मैंने आज अपने पापा का वीडियो भी देखा जो कि भैया ने डाला है चैनल, भैया के चैनल पे है, देवानंद चैनल पे पड़ा है, जो कि मेरे पापा बोल रहे हैं कि मेरी बेटी सच्चाई के लिए खड़ी हुई थी, किसी बाप को न्याय दिलाने के लिए खड़ी हुई थी, मेरी बेटी को पता नहीं किस साजिश में फंसा दिया गया। तो मुझे खुद नहीं पता, बाकी का सब माता रानी और शिव गुरु के ऊपर है, जो होगा देखा जाएगा। फिर भी इतना इतना आप लोग समझेंगे, मैं शॉर्ट वीडियो बनाती हूँ, मैं कितना दिल में दुख लेके बनाती हूँ, लेकिन शॉर्ट वीडियो में क्या आप लोग को बिल्कुल भी एहसास होता है कि राधा के ऊपर इतना दुख है? क्योंकि मैं पता ही नहीं चलने देती हूँ। दुख है मुझ पे है ना, टल जाएगा, आता है दुख तो आता जाता रहता है, लेकिन पब्लिक और फैमिली हमेशा नहीं मिलेगी मुझे। तो इसलिए अपनी फैमिली के सामने हमेशा मैं खुशी से और हर एक वीडियो में स्माइल दे के खुशी से आती हूँ। कुछ भी हम लोग करते हैं हमेशा खुश रहते हैं। हाँ, जब वीडियो नहीं चलता है तो टेंशन में रहते हैं, जब वीडियो नहीं बनाते हैं तो टेंशन में रहते हैं, अब क्या होगा, मतलब अगर किसी के साथ भलाई करना इतना बड़ा ये होता है, फंस जाना होता है, दुनिया भर का कलंक लेना होता है, तो ऐसी ऐसा एहसान हम कभी नहीं करेंगे। हाँ, रही बात छोटे यूट्यूबरों की, तो उन लोग का साथ तो हम लोगों ने शुरू से दिया है, बाकी के बहुत लोग जानते हैं हमने किस किस की हेल्प करी है, मैं बताती नहीं हूँ।
वो लोग खुद बताते हैं, मेरी वीडियोस को उठा उठा के बताते हैं। मेरी शॉर्ट वीडियो पाँच सेकंड की उठाते हैं, फिर वो लोग खुद बनाते हैं कि आप बहुत अच्छी हैं, आपने हमारा हेल्प किया ये वो। तो बस यही कहूँगी, बस मैंने हेल्प नहीं किया है। माता रानी ने किसी ना किसी बहाने से अगर हम लोग को मिलाया है तो हम लोग एक दूसरे का हेल्प करते हैं, बस मैं इतना जानती हूँ। और दोस्तों बस अब ज़्यादा नर्वस नहीं होना है क्योंकि नर्वस होंगी तो। और यहाँ पे देखे हैं जो कि मैं अकेले ब्लॉगिंग कर रही थी और ये लाएँगे देखिएगा मेरे पर, लेकिन मैंने कुछ गलत नहीं बोला है।
क्या हुआ?
जो भी बोला है दूसरे की भलाई के लिए और अच्छाई के लिए बोला है। आप वीडियो देखेंगे तो आप भी कुछ
तुम तो अकेले रहती हो बहुत पक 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 कर देती हो। नहीं बोलना चाहिए।
नहीं, किसी को कुछ बोले नहीं है मतलब ये बोले हैं कि जो हुआ अच्छा हुआ है, आप बाकी का आप वीडियो देख लीजिएगा।
हाँ।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
कहा है नमस्कार?
तो आप बोल दीजिए कुछ।
तो बोलो तुम बोलो मैं सुन रहा हूँ ना देखूँ क्या क्या बोली हो।
अब मैं बोल दी आ, नहीं वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। यही बोले हैं कि आज एक वीडियो देखे हैं, बहुत खुशी हुई कि एक लोगों ने एक चैनल पे स्ट्राइक दिया था तो वो हटा लिया है बातचीत करके, तो बहुत अच्छा लगा, खुशी हुई कि कहीं ना कहीं उनके दिल में बहुत ही इंसानियत है ना बहनी पापा।
हाँ।
तो
इंसानियत नहीं किसी के पेट पे लात मारने से अच्छा है कि अपना खुद का काम पे टैलेंट दिखा जाए।
बस किसी को उल्टा सीधा मत बोलिए, अपना आप लोग दिखाइए और उनकी इंसानियत देखिए कि उन्होंने स्ट्राइक हटा लिया इतना कुछ बोलने के बाद भी, तो बहुत अच्छा लगा।
बस।
चलिए अब हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, अब इनके चैनल में इनसे बुलवाएंगे तो पता चलेगा।
हम तो स्ट्राइक देते हैं जल्दी हटा ही नहीं पाते हैं।
नहीं दोस्तों झूठ बोल रहे हैं, हम लोग किसी के चैनल पे आज तक कुछ भी नहीं दिए और भगवान ना करे कि हम लोग ऐसा कभी करें किसी के साथ हो।
जितना भी मेरे बारे में बुराई करना है कर लीजिए तब भी हम नहीं देंगे।
करो, कोई बात नहीं। हम देखिए अगर सब हमारी अच्छाई करेंगे तो बुराई कौन करेगा, तो करिए आप लोग, उससे नहीं कोई हम लोग को दिक्कत है। बस किसी को आप लोग ज़्यादा इतना भी इतना भी मत वो इमोशनल कर दीजिए कि वो इंसान कुछ भी आप लोग को उल्टा सीधा बोलने पे मजबूर हो जाए, है ना बनी पापा।
बस। एडवांस में
हैप्पी न्यू ईयर ये बोलने जा रहे थे मैंने बोला क्योंकि इन्होंने शॉर्ट वीडियो में बोल दिया था ना।
हाँ।
तो दोस्तों आप सभी को एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर, और वीडियो में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट करके कि हम मैं सही बोली हूँ कि गलत बोली हूँ, जो भी हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।
बाय बाय।